नमस्कार, मैं हूं नंदनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव की तारीख करीब आ रही है। प्रदेश की राजधानी लखनऊ की कैंट विधानसभा सीट हॉट सीट बन गई है। इस सीट को लेकर BJP की माथापच्ची चल रही है, क्योंकि यहां से उसके पास कई दावेदार हैं और किसे टिकट दिया जाए इस पर ज़रूर विचार चल रहा होगा। वहीं पर आपको बता दें कि लखनऊ के अंतर्गत विधानसभा की 5 सीटें आती हैं और lucknow cantt को BJP की सबसे सेफ सीट माना जाता है। वहीं यहां पर 5 बार से ज़्यादा जीत हासिल कर चुकी है और lucknow cantt सीट पर वोटिंग चौथे चरण के तहत 23 फरवरी को होगी। लेकिन BJP अब तक अपने उम्मीदवार के नाम पर मोहर नहीं लगा पाई है, क्योंकि lucknow cantt सीट पर 3 लाख से ज़्यादा मतदाता है और यहाँ पर ज़्यादातर हिंदू मतदाता है। इस सीट को लेकर BJP का सरदर्द भी और बढ़ गया है, जब यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव की बहू aparna yadav पार्टी में शामिल हुई है। अपर्णा इससे पहले lucknow cantt सीट से सपा के लिए टिकट पर चुनाव लड़ चुकी है, लेकिन इस बार वह कमल खिलाने के निशाने पर चुनाव मैदान में उतरी है। वहीं पर दूसरी ओर बात करें तो प्रयागराज की सांसद rita bahuguna joshi भी अपने बेटे मयंक के लिए यहां से टिकट मांग रही है। और साथ ही आपको बता दें कि lucknow cantt की पूर्व विधायक rita bahuguna joshi को भी यहां तक कह दिया है कि अगर पार्टी उनके बेटे को टिकट देने की योजना बना रही है तो वह अपनी एमपी सीट छोड़ने के लिए भी तैयार है। इसने जाहिर सी बात है कि BJP की मुश्किलें और बढ़ा दी है। इन सभी अटकलों के बीच अब lucknow cantt के मौजूदा विधायक सुरेश चंद्र तिवारी ने कहा है कि पार्टी नेतृत्व तो पहले ही साफ कर चुका है कि मौजूदा सांसदों को परिवार के किसी भी सदस्य को टिकट नहीं दिया जाएगा। अब ऐसे में rita bahuguna joshi अपने बेटे के लिए टिकट नहीं ले पाएंगी। अब जाहिर सी बात है कि aparna yadav भी इसी टिकट के लिए मोहर लगा रही हैं। तो आपको बता दें कि aparna yadav के बारे में बात करते हुए तिवारी कहते हैं कि मुझे नहीं लगता कि पार्टी उन्हें किसी सीट से टिकट देगी, उन्हें उम्मीदवारों के लिए प्रचार करने की जिम्मेदारी दी जा सकती है। सुरेश चंद्र ने तिवारी ने आगे भी कहा है कि मैं फिर से चुनाव लड़ने की इच्छा जता चुका हूं। और वहीं पर उन्होंने कहा कि मेरा मानना है कि मुझे कैंट सीट से टिकट मिल रहा है। आपको बता दें कि सुरेश चंद्र तिवारी lucknow cantt सीट से 4 चुनाव जीत चुके हैं और दशकों से ही BJP से जुड़े हुए हैं। उन्होंने आगे और भी कुछ कहा। उन्होंने कहा कि BJP की ओर से जो भी उम्मीदवार चुना जाएगा, मैं सीट सुरक्षित करने के लिए हर कोशिश, हर संभवता प्रयास करूंगा। साथ ही टिकट नहीं मिलने पर भी प्रत्याशी के लिए प्रचार करूंगा। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।